बहुत समय पहले की बात है। एक घने जंगल में रंग बिरंगे पक्षियों का झुंड रहता था। उनमें एक सुंदर और चंचल चिड़िया, जिसका नाम चिन्नी था, और एक बुद्धिमान काला कौवा, जिसका नाम काकू था। दोनों ही अच्छे दोस्त थे और हर दिन एक साथ खेलते थे। एक दिन चिन्नी ने एक पुराने पेड़ के नीचे एक चमकदार पत्थर देखा। उसने उसे उठाकर काकू को दिखाया। काकू ने उस पत्थर को ध्यान से देखा और कहा, चिन्नी, ये कोई साधारण पत्थर नहीं है, यह एक जादुई पत्थर है। काकू ने अपनी पुरानी किताबों में पढ़ा था कि इस पत्थर की मदद से कोई भी इच्छा पूरी हो सकती है। दोनों दोस्तों ने सोचा कि इस पत्थर की मदद से वे पूरे जंगल की मदद कर सकते हैं। उन्होंने सोचा कि सबसे पहले जंगल में पानी की समस्या को हल किया जाए। गर्मी के मौसम में जंगल के जानवरों को पानी की भारी कमी का सामना करना पड़ता था। चिन्नी और काकू ने जादुई पत्थर को अपने बीच में रखा और एक साथ प्रार्थना की, ओ जादुई पत्थर, कृपया हमें पानी दो। तुरंत ही आसमान में बादल घिर आए और बारिश होने लगी। पूरा जंगल हरा भरा हो गया और जानवरों को पानी की कोई कमी नहीं रही। सभी जानवर चिन्नी और काकू के प्रति आभारी हो गए। एक दिन जंगल में एक बुरी हवा फैली, जिससे सभी पक्षियों के पंख झड़ने लगे। चिन्नी और काकू ने सोचा कि अब क्या किया जाए। काकू ने फिर से जादुई पत्थर का उपयोग करने का निर्णय लिया। उन्होंने पत्थर को उठाया और प्रार्थना की, ओ जादुई पत्थर, हमें हमारे पंख वापस दो। जादुई पत्थर ने फिर से अपना जादू दिखाया और सभी पक्षियों के पंख वापस आ गए। सभी पक्षियों ने खुशी खुशी उड़ान भरी और चिन्नी और काकू की जय जयकार की। चिन्नी और काकू ने समझा कि जादुई पत्थर का उपयोग हमेशा अच्छे कार्यों के लिए करना चाहिए। उन्होंने पत्थर को एक सुरक्षित जगह पर रख दिया ताकि वह कभी बुरे हाथों में न पड़े। जंगल में अब सब कुछ सही हो गया था। जानवर और पक्षी खुशी खुशी रहने लगे। चिन्नी और काकू ने अपने साहस और बुद्धिमत्ता से सबकी मदद की और पूरे जंगल में उनकी कहानियां मशहूर हो गईं।